हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं STUDYCOMMERCE। और आज हम इस वीडियो में UP PGT commerce के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। ये है पार्ट एट। बाकी के पार्ट आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। आप हमारे लेक्चर की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं एट जस्ट रुपीज़ हंड्रेड। आप इस दिए गए नंबर पे हमें पे कर सकते हैं। नंबर है seven three one seven two four double zero one seven. आप हमें फ़ोन पे, गूगल पे या किसी भी यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। और इस हंड्रेड रुपीज़ में हम आपको डेली एमसीक्यूज़ भी प्रोवाइड करेंगे ताकि आपकी तैयारी होती रहे। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप इस दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप डेली मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो visit our website STUDYCOMMERCE dot net. यहाँ पे क्विजेज वाले सेक्शन में चले जाना, जिस एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हो उसको सेलेक्ट कर लेना। फॉर एग्जांपल टीजीटी, पीजीटी। यहाँ पे क्लिक करते ही आपके सामने ढेर सारे सेट्स आ जाएंगे क्वेश्चंस के और आप जिस सेट को अटेम्प्ट करना चाहते हैं वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो visit our website STUDYCOMMERCE dot net, website का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज हम इस वीडियो में Business Management से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं UP PGT commerce में वो क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। टोटल यहाँ पे मैंने फिफ्टीन क्वेश्चंस दिए हैं ताकि आपकी तैयारी हो सके, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो सेवनटीन्थ अगस्त को है। सत्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को आपका एग्ज़ाम है, तो आप सभी तैयारी कर चुके होंगे और प्रोबेबली ये लास्ट वीडियो होगा इस एग्ज़ाम से पहले, ताकि आपकी तैयारी और ज़्यादा बेहतर हो सके। हमने दो वीडियो लगातार डाले हैं, सैटरडे को भी वीडियो गया है और आज भी मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं ताकि आपकी तैयारी और बेहतर हो सके, आपकी प्रैक्टिस और ज़्यादा हो सके। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, कॉन्सेप्ट समझिए और वीडियो को पॉज करके क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करिएगा। तो आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Question number one, dash is the set of mechanism used in an organisation of link the actions of its sub unit into a consistent pattern. आपसे क्वेश्चन नंबर वन पूछ रहा है कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में जो सब यूनिट्स हैं अगर उनके फंक्शंस को कंटिन्यूअस पैटर्न में लिंक कर दिया जाए, इन पैटर्न को लिंक कर दिया जाए, तो जिस मैकेनिज्म का हम इस्तेमाल करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? क्या उसे हम डिपार्टमेंटेशन कहते हैं, क्या इसे हम कोऑर्डिनेशन कहते हैं, या फिर इसे कंट्रोल कहते हैं, या फिर फॉर्मल अथॉरिटी कहते हैं? अब एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिपार्टमेंटेशन की। तो जब किसी ऑर्गेनाइजेशन को डिफरेंट डिपार्टमेंट और सब डिपार्टमेंट में डिवाइड कर दिया जाता है तो इस प्रोसेस को ही हम डिपार्टमेंटेशन कहते हैं। फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कि अलग-अलग डिपार्टमेंट जब बांटते हैं तो जैसे marketing department, sales department, HR department, finance department, ये अलग-अलग डिपार्टमेंट में हम बांट देते हैं, तो इसे हम डिपार्टमेंटेशन कहते हैं।
नेक्स्ट है कोऑर्डिनेशन। तो किसी ऑर्गेनाइजेशन में सब यूनिट्स के फंक्शन को जब एक कंटिन्यूस पैटर्न में लिंक कर दिया जाता है तो इस मैकेनिज्म को ही हम कोऑर्डिनेशन कहते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। लेकिन यहाँ पे बाकी ऑप्शंस को भी नहीं छोड़ना है। जैसे यहाँ पे दिया है कंट्रोल, तो कंट्रोल एक मैनेजरियल फंक्शन है, यानी फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट है। जैसे आप प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, ये सारे चीज़ें आपने पढ़ा होगा, उसी तरीके से कंट्रोलिंग भी एक मैनेजमेंट का फंक्शन है और ये हेल्प करता है एरर्स को चेक करने में, ताकि हमें एरर्स पता चल जाएं तब हम करेक्टिव एक्शंस ले सकें। आखिरी ऑप्शन है फॉर्मल अथॉरिटी। तो ये एक लेजिटिमेट पावर होता है। जैसे कि एक ऑर्गेनाइजेशन में जो मेंबर होता है, जैसे ही वो ऑर्गेनाइजेशन में कोई ऑफिशियल पोजीशन पे होता है या फिर कोई हायरार्की में होता है, तो उस पोजीशन के वजह से उसे एक लेजिटिमेट पावर मिल जाती है, लेजिटिमेट पावर मिल जाती है और इसी पावर को हम फॉर्मल अथॉरिटी कहते हैं। फॉर एग्जांपल, किसी स्कूल में जो प्रिंसिपल है वो क्या है, ऑर्गेनाइजेशन का एक मेंबर है। तो जैसे ही वो एक प्रिंसिपल के पद पे आएगा, कोई व्यक्ति है, मान लेते हैं मिस्टर एक्स, और ये किसी स्कूल के प्रिंसिपल बन गए हैं, तो जैसे ही ये व्यक्ति किसी स्कूल के प्रिंसिपल बनेंगे तो ये जो ऑफिशियल पोजीशन है इसी में इनको एक लेजिटिमेट पावर मिल जाएगा। लेजिटिमेट पावर का मतलब आप समझते हैं? लेजिटिमेट पावर का मतलब है कि एक वैलिड पावर जिसमें आप डिसीजन ले सकते हैं, तो इसी को हम फॉर्मल अथॉरिटी कहते हैं। तो सारे ऑप्शंस को भी आपको पता होना चाहिए। हो सकता है कि इस टाइम आपसे कोऑर्डिनेशन पे क्वेश्चन पूछा, नेक्स्ट टाइम पे आपको कंट्रोल से पूछ दें। तो फर्स्ट का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The elements of coordination are, आपको बताना है कि समन्वय के एलिमेंट्स कौन-कौन से हो सकते हैं। आपके ऑप्शन है group effort, unity of action, common purposes या ऑल ऑफ the above. तो कोऑर्डिनेशन मैंने आपको बताया कि हर ऑर्गेनाइजेशन के एक ऑब्जेक्टिव होता है और उस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए ग्रुप एफर्ट्स किया जाता है और इस ग्रुप में ही हम एक कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश करते हैं। तालमेल बनाए रखना ही कोऑर्डिनेशन का मेन ऑब्जेक्टिव होता है। तो कोऑर्डिनेशन का जो एलिमेंट है वो ग्रुप एफर्ट भी होता है और यूनिटी ऑफ एक्शन भी है और कॉमन पर्पसेस भी है, यानी ये तीनों एलिमेंट हैं ऑफ कोऑर्डिनेशन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। This set of mechanism used to keep actions and output within predetermined limits is called. आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जब एक ऑर्गेनाइजेशन एक प्री डिटरमाइंड लिमिट सेट कर देती है और वो अगर अचीव नहीं कर पाती तो जो करेक्टिव एक्शन लिया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? क्या इसे हम कोऑर्डिनेशन कहते हैं, क्या इसे हम वर्टिकल स्पेशलाइजेशन कहते हैं, क्या इसे हम कंट्रोल कहते हैं, या फिर इसे हम फॉर्मलाइजेशन कहते हैं? तो इसे हम कंट्रोल कहते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। कंट्रोल में क्या होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एक स्टैंडर्ड सेट कर देती है सबसे पहले। फॉर एग्जांपल एक ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने ये स्टैंडर्ड सेट कर दिया कि उसे एक दिन में एक हज़ार यूनिट जो है वो प्रोड्यूस करना है, लेकिन रियलिटी में क्या होता है, यानी जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है, मान लेते हैं कि एक्चुअल परफॉर्मेंस जो है वो आठ सौ यूनिट का आता है, यानी कि स्टैंडर्ड सेट किया गया था कि एक दिन में एक हज़ार यूनिट प्रोड्यूस किया जाएगा, लेकिन एक्चुअल परफॉर्मेंस जब आई तो वो आठ सौ यूनिट किया, यानी कि एक दिन में आठ सौ यूनिट प्रोड्यूस किया गया। तो ये जो दो सौ है, दो सौ यूनिट की कमी है, इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम डेविएशन कहते हैं, या फिर इसे आप कमी या फिर डिफरेंसेस भी कह सकते हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि जब प्री डिटरमाइंड लिमिट्स इसने सेट कर दिया है जो कि है एक हज़ार यूनिट का, और ये एक हज़ार यूनिट प्रोड्यूस नहीं हो पा रहा है, एक्चुअल में हो रहा है सिर्फ आठ सौ यूनिट, और ये जो दो सौ यूनिट का जो डेविएशन आ रहा है इसी को कम करने की की जा रही है कोशिश, यानी कि जो भी करेक्टिव एक्शन लिया जा रहा है इसे ही हम कंट्रोल कहते हैं। तो थर्ड का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोऑर्डिनेशन इन्वॉल्व्स, समन्वय में क्या सम्मिलित होता है? आपके ऑप्शन है forecasting, unity of purpose, selection of staff या फिर ऑल ऑफ these. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, यूनिटी ऑफ पर्पस, यानी कि कोऑर्डिनेशन में हम यूनिटी ऑफ पर्पस को इन्वॉल्व करते हैं, इंक्लूड करते हैं, क्योंकि अब जो ऑब्जेक्टिव है अगर उसमें यूनिटी नहीं होगी तो कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, और कोऑर्डिनेशन में सिलेक्शन ऑफ स्टाफ और फॉरकास्टिंग को इंक्लूड नहीं किया जाता। तो फोर्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following pair is incorrect. आपको कुछ पेयर्स दे रखे हैं, आपको इनकरेक्ट पेयर के बारे में पता करना है। आइए ऑप्शंस देखते हैं। Peter F Drucker management by objective, Peter A Pear zero based budgeting, Peter the Peter principle, Peterson Parkinson's law. तो एक एक करके ऑप्शंस को इवेलुएट करते हैं। पीटर एफ ड्रकर, इन्होंने एमबीओ दिया है, ये आप सभी को पता ही होगा, इन द ईयर नाइनटीन फिफ्टी फोर, तो ये तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है पीटर ए पियर, इन्होंने दिया है ज़ीरो बेस्ड बजटिंग, तो ये भी करेक्ट है। थर्ड देखते हैं, पीटर ने पीटर प्रिंसिपल दिया है, तो ये भी करेक्ट है। नेक्स्ट है पीटरसन ने पार्किंसंस लॉ दिया है, तो ये जो पेयर है वो इनकरेक्ट है, क्योंकि पार्किंसन जो लॉ है वो दिया है पार्किंसन ने, वो दिया है पार्किंसन ने। तो पार्किंसन लॉ दिया है पार्किंसन ने। तो यहाँ पे पूछा है which of the following pair is incorrect, तो जो डी ऑप्शन है वो इनकरेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the principle of span of control was propounded by. आपको बताना है कि जो प्रिंसिपल है स्पैन ऑफ कंट्रोल उसको किसने दिया है। आपके ऑप्शन है हेनरी फेयोल, एल्टन मेयो, ग्रेकुनास या फिर एफ डब्ल्यू टेलर। तो स्पैन ऑफ कंट्रोल को हम स्पैन ऑफ मैनेजमेंट के नाम से भी जानते हैं, ये आप नोट कर सकते हैं कहीं पे। स्पैन ऑफ कंट्रोल को स्पैन ऑफ मैनेजमेंट के नाम से भी जानते हैं और इसको दिया है ग्रेकुनास ने। अब ये जानते हैं कि स्पैन ऑफ कंट्रोल होता क्या है। तो एक सुपीरियर को कितने सबॉर्डिनेट को कंट्रोल करना चाहिए, यही स्पैन ऑफ मैनेजमेंट या स्पैन ऑफ कंट्रोल बताता है। यानी कि एक सुपीरियर के अंदर कितने सबॉर्डिनेट्स काम करेंगे, ये चीज़ें बताता है स्पैन ऑफ कंट्रोल। यहाँ पे एक फॉर्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। एन ब्रैकेट में टू के power n upon two plus n minus one, ये फॉर्मूला है। यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको डायरेक्ट फॉर्मूला दे देगा स्पैन ऑफ कंट्रोल का और आपसे पूछेगा कि करेक्ट फॉर्मूला आपको आइडेंटिफाई करना है। मैं एक बार रिपीट करा दे रहा हूँ, एन ब्रैकेट में टू के power n upon two plus n minus one. यहाँ पे मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो फॉर्मूला है ये ये बताता है कि सबॉर्डिनेट्स और सुपीरियर के बीच में नंबर ऑफ रिलेशंस वो कितने हैं। ये नंबर ऑफ रिलेशंस बताने के लिए हम इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करते हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा था कि principle of span of control किसने दिया है, तो वो दिया है ग्रेकुनास ने। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The famous book philosophy of management is written by. आपको बताना है कि फिलोसफी ऑफ मैनेजमेंट जो बुक है उसको किसने लिखा है। आपके ऑप्शन है एल्टन मेयो या फिर डगलस मैकग्रेगर या फिर ओलिवर शेल्डन या फिर हेनरी फेयोल। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ओलिवर शेल्डन। इन्होंने किताब लिखी है फिलोसफी ऑफ मैनेजमेंट। यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि आपको ये बताना है कि फिलोसफी ऑफ मैनेजमेंट जो बुक लिखी गई थी वो कौन सी ईयर में लिखी गई थी, क्योंकि आपसे ईयर भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर बताइएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है PERT was developed in the year. आपको बताना है कि पर्ट जो है वो कौन से ईयर में डेवलप हुआ था। आपके ऑप्शन है 1912, 1925, 1958 या फिर 1963। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 1958। अब ये पर्ट क्या है? पर्ट का पूरा नाम है programme evaluation and review technique. ये एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टूल है जो कि एक ग्राफिकल प्रेजेंटेशन प्रोवाइड करता है प्रोजेक्ट टाइमलाइन का। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ प्रोजेक्ट टाइमलाइन।
यानी कि एक प्रोजेक्ट जो है वो कब से स्टार्ट होके कब ख़त्म होगा, ये चीज़ें पर्ट बताता है। इसका पूरा नाम आपको पता होना चाहिए। पर्ट का फुल फॉर्म है programme evaluation and review technique. यहाँ पर पूछा है कि पर्ट कब डेवलप्ड हुआ था, तो वो हुआ था 1958 में, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following pair is correct. यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि आपको करेक्ट पूछा है या इनकरेक्ट पूछा है, क्योंकि दो क्वेश्चन पहले आपने देखा था कि आपसे पूछा था कि which of the following pair is incorrect, तो यहाँ पे करेक्ट पूछा है, तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा एग्जाम में। आपके ऑप्शन है Elton Mayo Japan, Taylor France, Fayol America, Gresham Britain. तो आपको करेक्ट पेयर फाइंड करना है। आइए एक एक ऑप्शन को इवेल्युएट करते हैं। फर्स्ट है एल्टन मेयो। तो एल्टन मेयो के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये एक ऑस्ट्रेलियन साइकोलॉजिस्ट हैं, तो ये जापान में न पैदा होके इनकी जो पैदाइश है वो है ऑस्ट्रेलिया, ये ऑस्ट्रेलिया में पैदा हुए थे। नेक्स्ट है टेलर। तो टेलर एक अमेरिकन मैकेनिकल इंजीनियर थे, तो ये पैदा हुए थे अमेरिका में। यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि आपको ईयर भी पता होना चाहिए, क्योंकि पीजीटी में आपसे डायरेक्ट ईयर पूछा जा सकता है कि टेलर कब पैदा हुए और फ्योल कब पैदा हुए। तो ये चीज़ें आपको बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें हैं जो आपको लगेगा नहीं कि एग्जाम में पूछा जाएगा, लेकिन डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है, तो इसलिए आप इन बातों का भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है फ्योल। तो फ्योल जो है वो एक फ्रेंच माइनिंग इंजीनियर थे, तो ये पैदा हुए थे फ्रांस में। तो आप देख रहे हैं कि स्टार्टिंग के जो तीन ऑप्शन हैं वो गलत हैं। ग्रेसम जो है वो ब्रिटेन में पैदा हुए थे, तो ये करेक्ट पेयर है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं, who is known as the father of human relations. तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से ऑप्शन भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए आपको। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एल्टन मेयो। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who has given the term POEM P O I M for the four functions of management, that is planning, organising, integrating and measuring. आपको बताना है कि ये जो टर्म है पी ओ I am, जिसका मतलब है planning, organising, integrating and measuring, ये टर्म किसने दिया है? आपके ऑप्शन है E F L Breach, Harold Smiddy, Tannen Brown या फिर वेस्लर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, हैरोल्ड स्मिडी ने पी ओ I am जो टर्म है वो दिया है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 11 का बी। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपके सामने दो लिस्ट दे रखा है, list one, list two. List one में आपके सामने प्रोपाउंडर दे रखा है जैसे मास्लो, हर्ज़बर्ग, उर्विक, मैकग्रेगर, और लिस्ट टू में आपके सामने फिलोसफी दे रखा है या थ्योरी आप कह सकते हैं, जैसे hygiene theory, X and Y theory, need hierarchy theory और जापानीज मैनेजमेंट। तो आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच कराना है। तो आइए मैच कराते हैं। सबसे पहले इजी से स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट है मास्लो। तो मास्लो का आपने नीड हायरार्की थ्योरी पढ़ा ही होगा, तो ए का थर्ड मैच करा देंगे और साथ ही साथ बाकी जो ऑप्शंस हैं उनको एलिमिनेट करते जाएंगे। जैसे ए का थर्ड है तो आप देख सकते हैं कि ए का थर्ड किसी में नहीं है, यानी एक ही मैच करने से आपको आंसर मिल गया जो कि है डी। लेकिन आपको सही से मैच करना है आपकी जानकारी के लिए, क्योंकि हो सकता है कि इसी जो सीक्वेंस है इसको ट्विस्ट करके किसी और फॉर्म में आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो हर्ज़बर्ग की बात करें तो उन्होंने टू फैक्टर थ्योरी दिया था, जिसमें उन्होंने हाइजीन फैक्टर और मोटिवेशनल फैक्टर की बात की थी। तो यहाँ पे ऑप्शन में हाइजीन फैक्टर दिया हुआ है, तो सेकंड का फर्स्ट से मैच करा देंगे। नेक्स्ट है उर्विक। तो उर्विक जो है वो उन्होंने थ्योरी जेड दिया था, जिसे हम जापानीज मैनेजमेंट भी कहते हैं या फिर इसको हम जेड थ्योरी भी कहते हैं। ठीक है, तो उर्विक को मैच करा देंगे हम फोर्थ से, जो कि है जापानीज मैनेजमेंट। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो थ्योरी जेड है उसमें मेन जो नाम है वो है विलियम जी आउची का। विलियम जी आउची ने एक बुक लिखी थी, इसकी वजह से उनका कंट्रीब्यूशन ज़्यादा माना जाता है, लेकिन उनके अलावा भी बहुत सारे लोग थे जिन्होंने थ्योरी जेड दिया है, जैसे एल उर्विक और एस एस रंगेकर और अल्फ्रेड जेगर, ये लोग भी हैं जिन्होंने थ्योरी जेड को दिया था। तो इसलिए हम उर्विक को मैच करेंगे जापानीज मैनेजमेंट से। जो डगलस मैग्रेगर है उन्होंने थ्योरी एक्स और वाई दिया है। सारे जो थ्योरीज हैं वो मैंने पहले ही बना लिया है, तो अगर आपने ये सारे थ्योरीज नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ से आप सारे थ्योरीज को देख सकते हैं। तो यहाँ पे चारों मैंने ऑप्शन को मैच करा दिया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको दो लिस्ट दे रखा है, list one, list two. List one में आपको कुछ चीज़ें दी गई हैं, जैसे functional organisation, theory Z, managerial grid, expectancy theory. और लिस्ट टू में आपको कुछ मैनेजमेंट थिंकर के बारे में दिया गया है, जैसे व्रूम, ब्लैक मॉर्टन, जी आउची और टेलर। तो आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच कराना है। इजी से स्टार्ट करेंगे, जो आपको आता है सबसे पहले आप वही मैच करें। जैसे मुझे आता है फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन, तो ये दिया है टेलर ने, तो ए का फोर्थ हो जाएगा। तो देखिए आप इसको एलिमिनेशन मेथड से एक ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं। थ्योरी जेड जो है वो दिया है विलियम जी आउची ने। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि जब भी आप हिंदी के बुक में पढ़ेंगे तो आपको देखेगा विलियम जी आउची, लेकिन इसको हम इंग्लिश में आउकी भी पढ़ सकते हैं, ये करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है विलियम जी आउकी। तो थ्योरी जेड को दिया है विलियम जी आउची ने, जो कि एक अमेरिकन स्कॉलर हैं। इन्होंने एक बुक लिखा था theory Z, how American business can meet Japanese challenges. ये बुक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ईयर आपको याद होना चाहिए 1981।
ये बुक इन्होंने 1981 में लिखी थी। मैनेजरियल ग्रिड की बात करें तो ये दिया है ब्लैक और मॉर्टन ने। तो देखिए बी का हो जाएगा थर्ड, तो बी का थर्ड जिसमें नहीं है वो आप एलिमिनेट कर सकते हैं। मैनेजरियल ग्रिड को आपने बी से मैच किया है, यानी सी का बी होना चाहिए, तो सी का बी जिसमें नहीं है वो आप एलिमिनेट कर सकते हैं। तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। और एक्सपेक्टेंसी जो थ्योरी है वो दिया है विक्टर व्रूम ने। तो इस तरीके से एलिमिनेशन मेथड से भी आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं एग्जाम में। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who has coined the term post corb. आपको बताना है जो टर्म है पोस्ट कॉर्ब ये किसने दिया है। आपके ऑप्शन है F W Taylor, Henri Fayol, Peter F Drucker या फिर लूथर गुलिक। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि पोस्ट कॉर्ब है क्या। आपने देखा होगा कि मैनेजमेंट फंक्शंस जो हैं वो अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग दिया, जैसे planning, organising, staffing, directing, coordination, ये सारे फंक्शंस हैं मैनेजमेंट के। लेकिन सभी लोगों ने एक तरीके का फंक्शन नहीं दिया, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग मैनेजमेंट फंक्शंस के बारे में बताया है। तो इसी तरीके से अब कोई ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने पोस्ट कॉर्ब दिया है, यानी ये पोस्ट कॉर्ब जो है वो एक मैनेजमेंट फंक्शन है। मैं यहाँ पे आपके लिए लिख दे रहा हूँ। तो ये मैनेजमेंट फंक्शंस को बताता है। तो ये टर्म जो दिया है वो दिया है लूथर गुलिक ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि इसका फुल फॉर्म क्या है। आपको पता है P for planning, O for organising, S for staffing, D for directing और सी ओ से होता है कोऑर्डिनेशन। ये इंपॉर्टेंट है। सी ओ से होता है कोऑर्डिनेशन और आर से होता है रिपोर्टिंग। ये तीन आखिरी के आपको पता होना चाहिए, रिपोर्टिंग और बी से होता है बजटिंग। तो यहाँ पे पूछा है कि पोस्ट कॉर्ब जो टर्म है वो किसने दिया है, तो वो दिया है लूथर गुलिक ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अब आइए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। Grape vine is a type of, आपको बताना है कि ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन जो है वो कौन से प्रकार की कम्युनिकेशन है। क्या ये इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है, क्या ये हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन है, क्या ये वर्टिकल कम्युनिकेशन है या फिर ये फॉर्मल कम्युनिकेशन है। तो ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन जो होता है वो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन होता है, क्योंकि यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन का जो फ्लो होता है वो किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। आप देखिए किसी भी डायरेक्शन में जो इन्फॉर्मेशन है वो फ्लो हो सकता है और सबसे फास्टेस्ट तरीके से इंफॉर्मेशन फ्लो होता है। तो grape vine is a type of informal communication. तो ये था टोटल 15 क्वेश्चन जो आपके रिवीजन के लिए इम्पोर्टेंट था।
इसके अलावा आप ध्यान रखिएगा कि एग्ज़ाम में जब भी आप बैठें कम से कम दो बार क्वेश्चंस को ज़रूर पढ़ें। जो सिली मिस्टेक्स हैं उनको बिल्कुल ना करें और जितने भी चीज़ें अभी तक आपने पढ़ा है उसको सिर्फ रिवाइज़ करिए। और ये वीडियो जो है वो लास्ट वीडियो है आपके एग्ज़ाम से पहले, यानी सत्रह अगस्त को आपका पेपर है और ये लास्ट वीडियो है। इसके बाद हो सकता है कि एक दो महीने हम लोग कोई भी वीडियो न डालें रिगार्डिंग pgt commerce. उसके बाद हम वापस से बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी स्टार्ट कराएंगे ताकि नेक्स्ट टाइम अगर आपका एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो रहा है तो नेक्स्ट टाइम आपका एग्ज़ाम अच्छे से क्लियर हो जाए। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.